Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ mango milk cake. मैंगो का सीज़न है तो मैंगो से आप मिठाई ज़रूर बनाएं। मैं भी आज बना रही हूँ। इसके लिए ना तो आपको कोई मावा की ज़रूरत है, ना कोई मिल्क मेड की ज़रूरत है, ना कोई घी, ना चाशनी। सिर्फ कुछ ही चीज़ों के साथ आप इसे घर में इजीली बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाली ये मिठाई बस कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी है ये खाने में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक आम लिया है, लगभग ये 200 से 250 ग्राम का एक आम है और इसे हम पहले छील लेंगे। छीलने के बाद मैं इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी और इसे कट करने के बाद हमें इसे ब्लेंड कर लेना है और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। अब मैं यहाँ पैन में लगभग 500 सौ एम एल मिल्क ले रही हूँ और इसे हम लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। दूध में एक उबाल आ गया है। अब हम इसे लगभग पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ कप मिल्क पाउडर और इस मिल्क पाउडर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूध में ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। मिल्क पाउडर को मैंने अच्छे से दूध में मिक्स कर लिया है। अब इसे हम लो फ्लेम पे ही ऐसे ही पकाते रहेंगे थोड़ी देर तक। अब इसमें मैं ऐड करूँगी जो हमने आम की प्यूरी बना के रखी थी, वो मैंगो हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे ही हम इसे इसकी साइड स्क्रैप करते हुए मिक्स करते रहेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ कप चीनी एंड वन फोर्थ टेबलस्पून इलायची पाउडर और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लो फ्लेम पे ही हम पकाएंगे। बीच-बीच में आप गैस का फ्लेम थोड़ा हाई भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा हाई नहीं करना है, नहीं तो ये नीचे इसके तले पे लगने लग जाएगा और ये जल भी सकता है। इसीलिए आप इसे लो फ्लेम पे धीरे-धीरे हिलाते हुए पकाते रहें। अब आप देख रहे हैं कि धीरे-धीरे जो मिक्सचर है वो गाढ़ा होना शुरू हो चुका है, क्योंकि इसमें मिल्क पाउडर हमने डाला था तो ये इजीली जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी बनेगी हमारी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल ये mango milk cake बनने वाला है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।
अब आप देख रहे हैं कि मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और ऐसे ही हम इसकी साइड स्क्रैप करते हुए इसे हिलाते रहेंगे जब तक कि ये ऑयल ना रिलीज़ कर दे। अब आप देख रहे हैं कि इसने जो हमारा मिक्सचर है, इसने साइड्स छोड़नी शुरू कर दी हैं। इसका मतलब है कि ये जो हमारा मिक्सचर है, ये पक चुका है और ये रेडी है इसका milk cake बनाने के लिए। तो अब हम जो गैस का फ्लेम है वो बंद कर देंगे और एक टिन ले लेंगे या आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, कोई थाली ले सकते हैं या कोई बाउल ले सकते हैं और उसको ग्रीस करके मैंने यहाँ पे बटर पेपर ऊपर लगा दिया है और उसके ऊपर से मैं थोड़े से नट्स डाल रही हूँ और इसके साथ ही जो हमने मिक्सचर बनाया है वो मैं इस पर डाल दूँगी और इसको अच्छे से हम स्पैचुला की मदद से सारा अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। धीरे धीरे आप स्पैचुला की मदद से इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद आप इसे लगभग एक घंटे के लिए ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो एक घंटे बाद हम चेक करेंगे कि ये कैसा बना है। इसे रखे हुए लगभग एक घंटा हो चुका है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। आप देख रहे हैं कितना प्यारा ये देखने में लग रहा है। बहुत ही अच्छा हमारा milk cake ये बनके तैयार हुआ है। अब आप इसे अपने मन चाहे पीसेस में कट कर सकते हैं। मैंने इसे ट्रायंगल शेप में कट करा है। आप चाहे तो स्क्वायर, राउंड किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। अब मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कैसा बना है, अंदर से कैसा ये लग रहा है देखने में। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है हमारा ये milk cake. ये खाने में भी इतना अच्छा है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू.